सबसे पहले तो सभी किष्टवार के रेसिडेंट्स को नमश्कार और सलाम आज का जो प्रेस क्रॉंफरेंस है उसका में इशू है कि आने वाले दिनों में हमारे यहां पे काफी सारे फेस्टिबल्स और रिलीजियस प्रोग्राम्स आयोजित होने वाले हैं और उसके लिए administration की तरफ से अलग अलग इंतिजामात किये जा रहे हैं तो उनी की जानकारी पपलिक को देने के लिए और उसमें उनकी किस तरह की cooperation की हमें requirement रहेगी उसके बारे मां अचकी यह conference करी जा रही है सबसे पहले मचैल माता यातरा के ऊपर आ जाते हैं मचल मता यातरा जैसे कि आप सभी को पता है 25 जून से 5 सितंबर तक हमारी चलती है हर साल और इसमें जो लास्ट टाइम सबसे बड़ा मुद्दा था कि हमारे यांपे ब्रिज का इशू था जिसकी वज़े से नेगेटिव पॉबलिसिटी हुई और उसकी वज़े से लोगों का जो नंबर था वो भी कम रहा लेकिन इस बार मैं आपके माध्यम से सबी को बताना चाहूँ हमारा गुलाबगाड पाडर में यात्री बवन है जिसमें 2000 से जादा से लोगों के रहने की सुविदा रहती है उसको हम लोग बनाके कम्प्लीट कर रहे हैं जिससे की लोगों को जो आते हैं बाहर से रुखने का एक उप्शन मिलेगा उसके अलावक कफी सारे लोग चाते हैं कि वो लोग मचैल में ही रुक जाएं और मचैल में रुकने के लिए हम लोगों ने कुछ लोकल वेंडर से बात करिये हैं जो कि अपना टेंट सिटी लगाना चाहते हैं तो सरकार अपनी तरफ से उनको बिजली और पानी की सुविदाएं प्रोवाइट करेगी ताकि वो जितने भी वहाँ पे पिल्ग्रिम्स आते हैं उनको रुकवा सकती है लास्टली जो मचल यात्रा के बारे मैं बताऊंगा एक चीज है कि सोलर का जो हमारा लाइट है उसका इशू रहता था 30 किलोवाट वो हमने एक प्लांट अभी यहाँ पे सेंक्शन कर दिया है टेंडर हो के अलोट भी हो रहा है और मेरे को उमीद है कि आने वाले दो या तीन हफतों में वो लग जाएगा हेलिकॉप्टर की अगर हम बात करें तो हेलिकॉप्टर का हम लोगों ने इस बार तीन बार हमने टेंडर किया है और इसमें काफी सारे फैक्टर्स रहे अमरनाथ यात्रा भी चल रही है केदारनाथ यात्रा भी चल रही है उसकी वज़े से कॉम्पटेशन कम रहा तो जहां हम पिछले साल के रेट्स की बात करें तो जो हमारा में जो सेक्टर जिसमें सबसे जादा ट्रैफिक चलता था गुलाबगर से मचैल जो साड़े पचेस सो यानि 2500 के आसपास एक साइड का फेर रहता था इस बार वो भढ़के 3700 के आसपास पड़ रहा है हम लोगों ने अपनी तरफ से काफी कोशिश किया आगे भी कोशिश रहेगी कि कुछ हेलिकॉप्टर वेंडर से और बात की जाए लेकिन जादा उमीद नहीं लगते हुए हम लोगों को कोशिश करनी पड़ेगी कि इसी रेट में हम लोग पिल्ग्रिम्स को ये सुविदा प्रोवाइड कर सके ये रहा मेंगी मचैल का अगर हम बाकी यात्राओं की बात करें तो अभी सत्थल माता की यात्रा आ रही है 26 से 27 सथाइस उसके अलावा उर्सक का फेस्टिवल है जिसमें की हमारे आपे अभी 21 तारिक को ये प्रोग्राम होने जा रहा है ये बड़ी वाली जियारत में साथ-साथ हमारा 21 तारिक कोई हुद माता की यात्रा है जो की किष्टवार्ड में आएगी और किष्टवार्ड से 22 तारिक को जाएगी दच्छन की तरफ तो काफी सारे फेस्टिवल के प्रोग्राम्स है एड्मिनिस्ट्रेशन ने अपनी तरफ से जितने भी कमिटीज है चाहे वो उसकी कमिटी हो वक्फ बोर्ड हो उसके साथ-साथ जो मंदिर्स हैं और जो यात्रा की कमिटीज हैं उनके साथ मीटिंग्स करी है पब्लिक के साथ हमारी जो रिक्वेस्ट रहेगी वो मेंली ये रहेगी कि आप लोग सारे गाइडलाइन्स का पालन करें ट्रैफिक का खास्ता और से ध्यान दें सिक्योरिटी की जो हमारी इस्टैबलिश्मेंट और पुलीस है उनके साथ को आपरेट करें और मुझे लगता है इन सब चीजों के साथ हमें इंशूर कर पाएंगे कि इस बार के हमारे सारे रिलीजियस फेस्टिवल बहुत हर्शोल लास और पीसफुल मैनर में हो पाएंगे थैंक यू